हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel e and info पर। आज मैं आप लोगों के सामने अपने ITI के एक स्टूडेंट, एक ट्रेनी श्री बाबूलाल को लेकर के आए हैं। बाबूलाल से हम लोग ये जानेंगे कि बाबूलाल ITI क्यों कर रहे हैं, ITI करने का इनके मन में सपना कैसे आया और ये ITI करके अपनी ज़िंदगी में पाना क्या चाहते हैं। आज मैं देखिए बाबूलाल पूरी तरह से यूनिफॉर्म में है, पूरा अपना आई कार्ड लगाए हुए हैं, पूरा वेल ड्रेस्ड हैं। आज हम लोग इनसे बात करते हैं, ये बताएंगे अपने खुद के बारे में, अपने सपनों के बारे में, जो हम लोगों को बहुत कुछ सिखाता है, बहुत ही प्रेरित करता है आप सभी बच्चों को ज़िंदगी में कुछ बन जाने के लिए। तो बाबूलाल, आपको ITI करने का जो सपना है कैसे आया, क्या चीज़ हुआ जो आप ITI करने के लिए आए और ITI करके क्या करना चाहते हैं और आजकल समाज में क्या दिक्कतें आप महसूस कर रहे हैं, फील कर रहे हैं अगर आपके पास अच्छा एजुकेशन नहीं है तो?
सर मैं आजकल की दिक्कत ये महसूस कर रहे हैं सर कि पैसा है तो सब कुछ है सर। और सर मैं ITI करने की इस मकसद से आए कि सर मैं हर चीज़ कोई फार्म आता है तो छोड़ता नहीं है। अब मैं यह फार्म आया तो मैं फार्म को अप्लाई किए, फार्म अप्लाई किए तो मेरा आ गया मैसेज आ गया तो मैं आके यहाँ पर एडमिशन लिए। सर ITI करने के बाद हमको यह है कि सरकारी जॉब नहीं मिलेगी तो प्राइवेट है ना, प्राइवेट में दस पंद्रह हज़ार रुपया मिलेगा तो उससे मैं अपना जीविका चला लूँगा सर। और सर यह भी बात है कि नहीं पढ़ेंगे लिखेंगे आज के डेट में कुछ हासिल नहीं करेंगे, आने वाले समय में हमको दिक्कत परेशानी होगा। दिक्कत इस परेशानी है सर कि सब देख ही रहे हैं, पैसा है तो सब कुछ है, और नहीं पढ़ेंगे लिखेंगे सर तो हमारा शादी ब्याह भी नहीं होगा सर। हमको कौन पूछ रहा है सर? देख ही रहे हैं सर जी कि सब डिमांड बढ़ रहा है दिन पर दिन सर। कहने का मकसद यह है कि सर शादी ब्याह होने के तो हो जाएगा, फिर उसके खर्चा कौन चलाएगा? बाल बच्चा होंगे, दो बाल बच्चा होंगे तो उसको कपड़ा लत्ता पैसा रुपया कहाँ से देंगे? माँ बाप कब तक सहारा बनेंगे सर? माँ बाप तो खाली आपको शादी ब्याह कर देंगे काम हो जाएगा। तो अब तो खर्चा तुमको ना चलाना है, माँ बाप कब तक सहारा बन कर रहेंगे हैं? शादी ब्याह होगा तो तुम्हारी बीवी हमसे मांगेगी, माँ बाप से तो नहीं ना मांगेंगी। तो सर इसी के वजह से मैं पढ़ रहा हूँ कि पढ़ के लिख के आप लोग का आशीर्वाद से सर, आप प्रिय हमारे छात्र भैया लोग का आशीर्वाद से हम कहीं कामयाब हो जाएं सर। ऐसे सर मैं बहुत मेहनत करता हूँ, बहुत मेहनत कर यहाँ तक सर मैं आसाम भी गए थे, वहाँ हम आसाम में छट गए, किस लिए? मैं हाइट नहीं था सर, आज मेरा हाइट रहता तो मैं आसाम में हो जाते। तो इसीलिए मैं सर सिविल का तैयारी करता हूँ। मैं सिविल के जैसे मास्टरी हुआ, बैंकिंग हुआ, रेलवे हुआ, इसका मैं ज़्यादा तैयारी करता हूँ सर। तो सर आप लोग का आशीर्वाद से सर कहीं ना कहीं हमको रोजी रोटी मिले सर। और सर मैं पढ़ के लिख के कामयाब होना चाह और सर मैं भैया लोग को भी कहना चाहता हूँ कि अभी लोग अपना पढ़ें लिखें और मन धन तन से पढ़ें। इसीलिए सर कि यह समय है, जब समय बीत जाएगा सर तो फिर दोबारा समय आएगा नहीं। तो इसी समय में सर पढ़ के लिख के कुछ हासिल हो जाएगा तो हो जाएगा, नहीं तो फिर समय जो बीत जाएगा सर फिर दोबारा समय आएगा नहीं। और सर मैं यह कहना चाहता हूँ कि सभी लोग मन से पढ़ें ताकि कहीं ना कहीं कामयाब मिले। नहीं तो सर डिग्री लेने से क्या फ़ायदा, डिग्री तो बहुत आदमी लेते हैं। डिग्री ऐसा ले कि डिग्री कहीं मकसद काम करे, उस डिग्री के लिए हैं तो वह डिग्री से हम कुछ काम करें।
आपकी लंबाई बहुत कम है, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं?
जी सर, मैं इसके बारे में यह सोच रहा हूँ सर कि मेरी तो हाइट कम है, मैं डिफेंस में जा नहीं सकता हूँ, आर्मी में जा नहीं सकता हूँ, असम राइफल में जा नहीं सकता हूँ, बी एस एफ में जा नहीं सकता हूँ। तो सर मैं मेरा हाइट कम है तो मैं सिविल की तैयारी करता हूँ, जैसे मास्टरी हुआ, बैंकिंग हुआ, डॉक्टरी हुआ, रेलवे हुआ, इसका मैं तैयारी करता हूँ सर।
और हाइट को लेकर के आप क्या सोचते हैं? अपने शादी के बारे में आप बता रहे थे कुछ कि सर हमारा हाइट, खड़ा हो जाइए थोड़ा, सब लोग आपका हाइट देख लें।
जी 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 सर, मेरा हाइट जी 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 अब मैं बढ़ूँगा नहीं सर, जो बढ़ने वाला था मैं बढ़ गए।
बस यही आपका हाइट। हाँ।
मेरे बाईस बारह उन्नीस सौ संतानवे हूँ, आधार कार्ड से दस सात दो हज़ार तीन है, तो बीस पच्चीस बरिस हो ही गया सर।
तो आप अपने शादी के बारे में बता रहे थे कि हमारा हाइट कम है तो सर शादी कैसे क्या, बताइए सब लोगों को बताइए, सब लोग सुने।
जी जी मैं जी हाइट के बारे में इसलिए बता रहा हूँ सर कि मेरा हाइट तो एकदम खत्म, कहने का मतलब कि कोई भी लड़की भी आएगी तो सर हमारी एज की आएगी, हमसे बोर्ड नहीं आएगी। हाइट का मतलब सर मैं आज मैं नौकरी पा जाता है सर तो मुझसे छः फुट के लड़की मिलते हैं, और नौकरी नहीं पाएँगे सर तो हमको दिक्कत परेशानी होगा सर जी। फिर सर मेरा हाइट तो बहुत कम है सर, मैं क्यों झूठ बोलूँ सर, मैं इसलिए मैं सोच रहा हूँ सर कि मैं पढ़ के लिख के कामयाब हो जाऊँ सर। मेरा हाइट कम है और फिर भी मेरा शादी ब्याह करने में तो दिक्कत होबे ही करेगा। इसलिए दिक्कत होगा कि सभी लोग सोचते हैं कि यह लड़का है, मैं लड़का नहीं रह गया हूँ सर, मेरा पच्चीस बरिस उम्र हो गया है सर। मैं पढ़ के लिख के सोच रहा हूँ सर मैं कामयाब हो जाऊँ सर, आप लोग का आशीर्वाद है सर, आशीर्वाद दीजिए सर। आप लोग इसी तरह मैं हम फलते फलूँ फूलूँ सर। आ सर माँ बाप पढ़ा रहे हैं सर तो नाजायज़ ना जाए, माँ बाप का सपना पूरा होना चाहिए सर। इसलिए कि माँ बाप हर हर माँ बाप हर लड़के का माँ बाप सोचते हैं कि हमारा लड़का पढ़ के लिख के कहीं कामयाब हो जाए। तो सर यह कोई बात समझ में आए तो सर सोचना ही चाहिए सर। इसलिए सर कि हर बाप माँ सोचता है कि पढ़ के लिख के कामयाब हो जाए सर। इसलिए सर कि आज हम कामयाब हो जाएँगे सर, आने वाले समय में दिक्कत परेशानी नहीं होगा।
सर, कहने का मकसद यह है कि पैसा है तो सब कुछ है, पैसा नहीं है तो आज के डेट में कोई पूछने वाला नहीं है सर। आपके पल्ले दस रुपया है तो सर आपको दोस्त यार भी भेटाएँगे, आपके पल्ले दस रुपया नहीं है तो दोस्त भी नहीं भेटाएँगे। इसलिए नहीं पूछेंगे भाई उसके पास क्या है, बनने के सब पूछते हैं, बिगड़ने को कोई नहीं। कहा जाता है कि बने हुए चेहरे के लाखों हज़ार होते हैं, बना बिगड़ जाता है दुश्मन हज़ार हो जाते हैं।
वाह वाह वाह, क्या बात।
तो जिसके पास जिसके पास पैसा है तो उसके पास इज़्ज़त है, जिसके पास पैसा नहीं उसके पास इज़्ज़त नहीं है सर। सर हम यही कहने चाहते हैं सर, बहुत धन्य धन्यवाद सर, आपका आशीर्वाद है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद बाबूलाल। आप लोगों ने देखा, बैठ जाइए। आप लोगों ने देखा कि बाबूलाल अपने अंतरात्मा की भावनाओं को आज आप लोगों के सामने किस तरीके से प्रेषित किए हैं, कितने सारे उन्होंने सपने देखे हैं और सामाजिक जो भी उनकी दिक्कतें आ रही हैं, उनकी हाइट को लेकर के, उनके पास नौकरी नहीं है, उनकी उम्र 25 साल हो गई है, आज ITI कर रहे हैं, डी फार्मा में उनको एडमिशन नहीं मिला, इसलिए उन्होंने ITI की तरफ रुख किया, ITI कर रहे हैं और हाइट कम होने के बाद होने की वजह से किसी डिफेंस सर्विस में नहीं जा सकते हैं, तो वो अपना टेक्निकल सर्विस या सिविल सर्विस के लिए तैयारी कर रहे हैं। लेकिन वो सारी हकीकत को वो जान रहे हैं जो आज सामाजिक प्रताड़ना जो मिलती है एक जॉबलेस यंगस्टर्स को, एक नवयुवक को जो यंग होता है और उसके पास जॉब नहीं होती है, वो कितनी सामाजिक उलझनों को और सामाजिक जो प्रताड़ना है, जो इग्नोरेंस है, जो उसको समाज में नज़रअंदाज किया जाता है, उन सभी चीज़ों को उन्होंने, बाबूलाल ने अपने अनुभवों से बयां किया। तो दोस्तों, मैं बाबूलाल से खुद प्रेरित हूँ, इसलिए आप लोगों के सामने बाबूलाल को लाया कि इन चीज़ों को मैं नहीं कहूँ, बल्कि बाबूलाल जब अपनी जुबान से कहेंगे तो शायद आपको ज़्यादा फील होगा। आप उनकी सच्चाई को, एक नवयुवक को, एक नौजवान को, एक यंगस्टर्स को जो अभी पढ़ रहा है और सपने देख रहा है ज़िंदगी जीने की, आप सभी महसूस कर पाओ। तो दोस्तों, thank you so much for watching to best trainee of ITI mister Babulal. Thank you.